दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Air Force Agniveer Vayu का फॉर्म आप कैसे भर सकते हैं, जिसकी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस इस वीडियो में बताई जाएगी, क्योंकि अग्निवीर वायु इंटेक जीरो वन स्लैश दो हज़ार पच्चीस का नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं और ऑनलाइन अप्लाई करने का भी लिंक जारी कर दिए गए हैं। इस फॉर्म को भरने के लिए अगर आपकी क्वालिफिकेशन बारहवीं पास है, किसी भी स्ट्रीम से अगर आपने किया है तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। आपकी जो उम्र होगी इस अनुसार होनी चाहिए, यहाँ पर बता दिए गए हैं कि आपकी उम्र इन दोनों बीच होनी चाहिए। बाकी आपके फॉर्म फिलअप की जो प्रक्रिया है ऑलरेडी स्टार्ट कर दिए गए हैं। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 6 फरवरी 2024 तक रखे गए हैं, तो जो इच्छुक कैंडिडेट है चाहते हैं इसके लिए अप्लाई करना, आप अप्लाई कर सकते हैं। इससे जुड़ी पूरी जानकारी के लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक उपलब्ध करा दिया है। पूरी जानकारी आप यहां से भी रीड आउट कर सकते हैं। और नीचे आएंगे, ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिलता है जिसके सामने आपको क्लिक करना है। आपको इस वेबसाइट पर डायरेक्ट करेगा अग्निवीर वायु इंटेक जीरो वन स्लैश दो हज़ार पच्चीस। यहाँ पर लॉगिन पेज है। अगर आप पहली बार इस पोर्टल पर आते हैं या इससे पहले भी अगर आपने आवेदन किया था तो आपको नए रजिस्ट्रेशन ही करना होगा। एक ऑप्शन मिलेगा क्लिक here to register का, जिस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों, यदि आप Indian Air Force Agniveer Vayu की तैयारी के लिए बेस्ट बुक खोज रहे थे तो आपके लिए चक्षु प्रकाशन लेकर आया है काफी शानदार बुक, जिसमें 2450 बहुविकल्पीय प्रश्न हल सहित आपको मिलेंगे। बेस्ट प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं और 25 सॉल्व्ड सेट प्रैक्टिस दिए गए हैं, जिससे आपको तैयारी करने में काफ़ी आसानी होगी। और इस बुक का खास बात यह है कि हर टॉपिक को काफ़ी बारीकी ढंगों से बताई गई, जिससे आपको तैयारी करने में काफ़ी सहूलियत मिलेगी। इस स्टडी गाइड के अलावा चक्षु प्रकाशन का सेट प्रैक्टिस भी आता है, जिससे भी आप खरीद कर अपनी तैयारी को और भी बेहतर कर सकते हैं और मजबूत कर सकते हैं, एक सेट अपने नाम कर सकते हैं। इस बुक को आप अपने नज़दीकी किसी भी ऑफलाइन दुकान से या आप चाहे तो घर बैठे ऑनलाइन भी अनवा सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। आज ही बुक को बाई कर कर अपनी तैयारी को बेहतर करें। यहाँ पर सबसे पहले कैंडिडेट का जो नाम होगा, उनके जो मार्कशीट होंगे उसके मार्कशीट या सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग जो दसवीं का है उसके अकॉर्डिंग ही आपको डालना है। इसमें क्लियर इन्होंने बताया है कि अनमैरिड मेल फीमेल कैंडिडेट ही फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इन बातों को ध्यान रखिएगा। अपना ईमेल आईडी डालना है, मोबाइल नंबर डालना है। एक ऑप्शन मिलता है जनरेट ओटीपी, आपके ईमेल और मोबाइल दोनों पर ओटीपी जाएगा। ईमेल वाला ओटीपी यहाँ पर, मोबाइल वाला यहाँ पर डालेंगे। कैप्चा कोड को फिल करना है। एक ऑप्शन मिलेगा रजिस्टर का, जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका रजिस्ट्रेशन सफलतापूर्वक पूरा होता है। आपके register mobile number, email ID पर आपका जो भी पासवर्ड है वो भेज दिया गया होगा। ओके वाले विकल्प पर क्लिक करें। अब यहाँ पर यूजर नेम में आपका जो ईमेल आईडी है उसे फिल करना है। आपके ईमेल पर एक पासवर्ड भेजा गया होगा उस पासवर्ड को डालेंगे, कैप्चा कोड को डालेंगे, एक ऑप्शन लॉगिन का मिलेगा जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको नया पासवर्ड बनाना होगा, उसमें आपको ध्यान रखना है ए बी सी डी का बड़ा अक्षर देना है, छोटा अक्षर, कोई भी सिंबल, कोई भी अंक आपको देना है। इस प्रकार का पासवर्ड आपको बनाना है, उसी पासवर्ड को दोबारा डालना है, कैप्चा कोड को डालना है। एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट माई पासवर्ड का, जिस पर क्लिक करना है। आपका पासवर्ड यहाँ पर चेंज होता है। पुनः आपको नए जो पासवर्ड आपने बनाया है, अपना ईमेल आईडी, उस नए पासवर्ड को डालेंगे, कैप्चा कोड को डालेंगे, लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। लॉगिन करते ही आपके सामने इस प्रकार का गाइडलाइन पहले आता है। इसमें आपकी जो भी फ़ी है, फ़ी बताई गई है कि कितना है। साथ ही साथ जो भी आपकी गाइडलाइन है उससे आप एक बार अच्छे से ज़रूर पढ़ लेंगे। नीचे आने के बाद इस जो दोनों चेक बॉक्स पर टिक करना है, एक ऑप्शन मिलता है कंटिन्यू टू रजिस्ट्रेशन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले पर्सनल डिटेल में आपका जो नाम है देखने को मिलेगा। यहाँ पर फादर का नाम फिल करना है, मदर का नाम फिल करना है, आपका जेंडर मेल है या फीमेल है उससे आप चयन करेंगे और ओके वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर ये देखने को मिलेगा। डेट ऑफ बर्थ आपका जो भी होगा, डेट ऑफ बर्थ का रेंज इन्होंने बता दिया है कि इस रेंज के बीच होनी चाहिए। तो यहाँ से सबसे पहले आपकी जो साल होगी आप यहाँ से बढ़ा घटा सकते हैं और जो महीना आपका होगा उससे चुनिएगा, जो डेट होगा उससे आपको चयन करना है। बाकी आपको नीचे आना है। अगर आप इंडियन एयरफोर्स में अगर आप जॉब करते हैं तो यहाँ पर बताएंगे यस करेंगे, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। आपकी शादी हो चुकी है तो यहाँ पर अनमैरिड कैंडिडेट ही फॉर्म को फिल कर पाएंगे। नीचे आने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा सेव एंड कंटिन्यू का, जिस पर क्लिक करना है। अब जो डिटेल आपका फिल होता जाएगा इस प्रकार सही का टिक लगेगा। अब क्वालिफिकेशन डिटेल है जिसमें देखेंगे तीन ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है कि यदि आप इंटरमीडिएट पास है, जैसे इंटरमीडिएट में आपने English पढ़ा होना जरूरी है, साथ ही साथ अगर आपने इंटरमीडिएट में फिजिक्स या मैथ नहीं पढ़ा है फिर भी अप्लाई कर सकते हैं, अगर फिजिक्स मैथ पढ़ा है फिर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इस प्रकार के अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो इस ऑप्शन को चुनेंगे। इस ऑप्शन को चुनने के बाद आपको भी ये एरर आ सकता है सेशन एक्सपायर का, तो घबराना नहीं है, ओके करेंगे और दोबारा से पुनः आईडी पासवर्ड को डालकर कैप्चा को डालकर लॉगिन करेंगे। उसके बाद आपसे पूछेगा कि जो बारहवीं आपने किया है उसमें मिनिमम आपका 50% अंक है और साथ ही साथ जो English सब्जेक्ट है उसमें भी 50% अंक है, तो आप यहाँ पर एस करेंगे। अब कुछ जानकारी पूछी जाएगी, जैसे बारहवीं में आपने फिजिक्स मैथ पढ़ा था तो आप यहाँ पर एस करेंगे। एस करेंगे तो पूछा जाएगा कि इंटरमीडिएट में आपका स्ट्रीम कौन सा था, आर्ट साइंस कॉमर्स, वो आप बताएंगे। जैसा अगर मान लीजिए आपने फिजिक्स केमिस्ट्री नहीं पढ़ा था, आप यहाँ पर नो करेंगे, आप अपना स्ट्रीम यहाँ पर आर्ट भी बता सकते हैं। और यहाँ पर देखेंगे कैटेगरी अप्लाई फॉर में आपको ऑप्शन मिलेंगे OTHER THAN SCIENCE SUBJECT जिससे आप अप्लाई कर सकते हो। वही कोई साइंस से अगर पढ़ाई किया है इंटरमीडिएट तो उनको यहाँ पर देखिए साइंस सब्जेक्ट से भी अप्लाई करने का ऑप्शन मिलता है और OTHER THAN SCIENCE SUBJECT से भी ऑप्शन मिलता है, आप दोनों से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इस अकॉर्डिंग आप जानकारी को यहाँ से चयन करेंगे। इंटरमीडिएट में आपका बोर्ड कौन सा था उस बोर्ड को यहाँ से चयन करेंगे। बाकी आपकी जो परसेंटेज है इंटरमीडिएट में क्या है वो बताएंगे। जैसा अगर मान लीजिए आपका 60.2% है तो आपको यहाँ पर 60% ही बताना है, क्योंकि एग्जाम्पल में इन्होंने क्लियर ये जानकारी दे दिया है कि 60% ही आपको बतानी होगी। यहाँ पर सिर्फ 60 लिख दीजिएगा। बाकी आपके जो मार्कशीट होंगे उसमें किस प्रकार आपके परसेंटेज दिए गए हैं, जैसे हो सकता है परसेंटेज में हो, सीजीपीए हो, ग्रेड हो, जो भी होगा आप उससे यहाँ से चयन करेंगे। बाकी सब्जेक्ट की जानकारी भरनी है, जैसे इंटरमीडिएट में English आपने पढ़ा है तो English में आपको कितने नंबर मिले हैं, कुल कितने का एग्जाम हुआ था और आपकी क्या English में परसेंटेज है उसकी जानकारी आप यहाँ पर बताएंगे। इसी अनुसार मैथ में आपकी कितने नंबर मिले हैं, कुल कितने का एग्जाम हुआ था वो बताएंगे, क्या परसेंटेज है बताएंगे। फिजिक्स में आपकी क्या मार्क्स मिली है, क्या कुल कितने का एग्जाम हुआ था, आपका परसेंटेज क्या है फिजिक्स का आप बताएंगे। अगर आपने बायो भी पढ़ा है तो उसकी जानकारी आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास कंप्यूटर की नॉलेज है तो आप यहाँ पर एस करेंगे, एस करेंगे तो बताएंगे कि बेसिक है, इंटरमीडिएट है या एडवांस है, आप उसकी जानकारी बता सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपके पास कोई एडिशनल मार्कशीट है तो यहाँ पर आप एस कर सकते हैं, नहीं है तो आप नो कर सकते हैं। बाकी नीचे आना है, अगर मान लीजिए बारहवीं के बाद आप हायर एजुकेशन ले रहे हैं, जैसे ग्रेजुएशन करते हैं तो बता सकते हैं आप परसुइंग है या आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है या आप डिसकंटिन्यूड है या आप कुछ भी नहीं कर रहे हैं इंटरमीडिएट के बाद, तो नॉट अप्लीकेबल भी चुनेंगे। जैसा आप यहाँ पर परसुइंग चुनेंगे तो आपको बताना होगा कि हायर एजुकेशन जो ले रहे हैं वो इंजीनियरिंग वाला कोर्स करते हैं या नॉन इंजीनियरिंग वाला है। अगर आप इंजीनियरिंग वाला कोर्स करते हैं तो यहाँ पर आपको स्ट्रीम बताना होगा, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स इस प्रकार के करते हैं तो बताएंगे। अगर आप नॉन इंजीनियरिंग करते हैं तो आप बताएंगे कि जो ग्रेजुएशन आप कर रहे हैं वो कौन सा स्ट्रीम से आप कर रहे हैं, वो जानकारी आप यहाँ से बताकर इसे सेव करेंगे। तो इस अकॉर्डिंग ये जानकारी ऐड करना है। अब यहाँ पर कोई कैंडिडेट अगर तीन साल वाला डिप्लोमा कोर्स इन इंजीनियरिंग में किया है तो इस ऑप्शन को चुनकर जानकारी को फिल करेगा। कोई दो साल वाला वोकेशनल कोर्स किया है विदाउट नॉन वोकेशनल सब्जेक्ट तो आप यहाँ पर इसको चुनेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग जानकारी को यहाँ से चयन करेंगे और जानकारी को फिल करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपने जो क्वालिफिकेशन दिया है उसका जो मार्कशीट होगा, जैसे दसवीं का मार्कशीट या सर्टिफिकेट, उसको आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। क्योंकि सर्टिफिकेट बोला गया तो सर्टिफिकेट ही यहाँ से आप चूज कर कर यहाँ से अपलोड कर कर सेव करेंगे। आपके पास ट्वेल्थ का जो भी सर्टिफिकेट या मार्कशीट होगा उससे आप यहाँ से अपलोड करेंगे और सेव करेंगे। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको कम्युनिकेशन डिटेल फिल करनी है, जिसमें आपका परमानेंट एड्रेस जो भी होगा आप बताएंगे, जैसे हाउस नंबर, स्ट्रीट, कॉलोनी या लोकेलिटी जो होगा बताएंगे। कंट्री आपका इंडिया रहेगा, स्टेट आपका कौन सा है, कौन सा आपका डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, आप डिस्ट्रिक्ट यहाँ से चयन करेंगे। आपका सब डिस्ट्रिक्ट कौन सा पड़ता है यानी ब्लॉक को बताएंगे, विलेज बताएंगे, आपका नियरेस्ट पुलिस स्टेशन कौन सा है, पोस्ट ऑफिस कौन सा है, पिन कोड कौन सा है वो बताएंगे। अब यहाँ पर आपका जो आधार नंबर होगा उसकी जानकारी देनी है। अगर आपका जो परमानेंट एड्रेस है और कम्युनिकेशन एड्रेस है दोनों सामान्य है, इस चेक बॉक्स पर टिक करेंगे दोनों फिल हो जाएगा। अलग अलग है तो अलग अलग फिल कर कर सेव एंड कंटिन्यू वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए आपका फिजिकल से जुड़ी कुछ जो जानकारी है आपको भरनी होगी, जिसमें आपको सबसे पहले बताना है कि आपके शरीर में कोई ऐसा परमानेंट निशान है, उसकी जानकारी आप बताएंगे। नहीं है तो आप यहाँ पर नो मार्क भी लिख सकते हैं, होगा तो जरूर आप बता दीजिएगा। आपकी हाइट क्या है आपको बताया गया है, किस सेंटीमीटर में आपको बतानी है, जो भी आपका हाइट होगा आप अपने अकॉर्डिंग बताएंगे। अब यहाँ पर आपको बताया गया कि आपका चेस्ट क्या है वो साइज आप बताएंगे, ये भी आपको सेंटीमीटर में बत, बताना है, ये यहाँ पर आपको बताए गए हैं। बाकी यहाँ पर आएंगे तो आपको बताया गया है जो आपका वेस्ट होता है उसका जो साइज है वो क्या है, आपका शूज का क्या साइज है वो आप जानकारी बताएंगे। कुछ एडिशनल जानकारी है आपको बतानी है, जैसे अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट होगा तो आप यहाँ पर एस कर सकते हैं। एस करेंगे तो कौन सा है, जैसे सी बी ए जो भी होगा आप बताएंगे, नहीं है तो नो करेंगे तो ये जानकारी आपको भरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एयरफोर्स से रिटायर्ड है तो उसकी जानकारी यस नो में आप बताएंगे। बाकी आपको नीचे आना है, आपको ड्राइविंग आती है तो आप यहाँ पर एस करेंगे। एस करेंगे तो बताना होगा कि किस टाइप की ड्राइविंग आपको आती है, टू व्हीलर, एल एम वी या एच एम वी जो भी आती है आप अपने अनुसार ये जानकारी बताएंगे। नो करेंगे तो जानकारी भरने की आपको ज़रूरत नहीं होगी। अगर आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का नॉलेज रखते हैं तो वैसे स्थिति में आप यहाँ पर एस नो में जानकारी को आप बता सकते हैं। बाकी यहाँ पर बोला गया है कि अगर आपके पास कोई अदर स्किल या कोई भी वर्क एक्सपीरियंस है तो उसकी जानकारी आप यहाँ पर एस करेंगे तो बताना होगा कि आपकी जो स्किल होगी किस प्रकार की एक्सपीरियंस का स्किल है, नहीं है तो आप नो कर सकते हैं। जो आपके पास होगा तो उसकी जानकारी आप बताएंगे, नहीं है तो आप नो कर सकते हैं। अब यहाँ पर पूछा गया है कि आप Hindi और English के अलावा और भी लैंग्वेज जानते हैं तो एस करेंगे, उस लैंग्वेज को बताएंगे, नहीं जानते हैं Hindi English के अलावा आप नो कर सकते हैं। बाकी नीचे आएंगे, यहाँ पर मेडिकल हिस्ट्री के बारे में बतानी है, तो अगर आपके पास इस प्रकार की डिटेल है तो आप दे सकते हैं, नहीं है तो आप इसको ऐसे ही छोड़ेंगे। सेवन कंटिन्यू वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब आपको अगले पेज पर फोटो सिग्नेचर आपको अपलोड करने हैं, जैसे फोटो आपका जो होगा जेपीजी, जेपीईजी फॉर्मेट में होगा, 10 से 50 के बी में फोटो आपको अपलोड करना है। पासपोर्ट साइज फोटो जो आप अपलोड करेंगे उसका जो नाम रखेंगे पासपोर्ट स्लैश फोटोग्राफ ये रखेंगे, सिग्नेचर का जो नाम रखेंगे ये रखेंगे और लेफ्ट थंब जो रखेंगे इस प्रकार रखेंगे। फोटो जो आपका होगा इस प्रकार आपको सेलेक्ट रखकर जिसमें आपका नाम लिखा होना चाहिए और यहाँ पर डेट ऑफ फोटोग्राफ यानी कब फोटो आपने क्लिक किया है वो डेट मेंशन होना जरूरी है। बाकी सिग्नेचर आपको डालना है, आपका जो थंब इंप्रेशन है उसे अपलोड करना है, सेव वाले विकल्प पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपका जो लाइव फोटो है वो कैप्चर किया जाता है। आपके सिस्टम में वेबकैम होनी चाहिए। स्टार्ट कैमरा वाले विकल्प पर आपको क्लिक करेंगे, सिस्टम में कैमरा ऑन होगा, आप फोटो कैप्चर करेंगे। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा सेव एंड कंटिन्यू का, जिस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको अगले पेज पे रिडायरेक्ट करेगा, जहां पर आपको एग्जाम सिटी का जो प्रेफरेंस है फेज वन के लिए डालना होगा, जहां पर पांच प्रेफरेंस सिटी का देना है, जहां से स्टेट चुनेंगे, सिटी चुनेंगे। पांच प्रेफरेंस डालने के बाद एक ऑप्शन आपको मिलेगा सेव एंड कंटिन्यू का, जिस पर क्लिक करना है। इसी अनुसार आपको फेज टू के लिए भी आपको जो है सेंटर का प्रेफरेंस आपको देने होंगे। तेरह प्रेफरेंस आपको यहाँ पर चयन करना होगा, आप यहाँ से इसे चयन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको पैलेस लिखना है, जहाँ से भी फॉर्म को आप फिल कर रहे हैं। उसके बाद इसका आप चाहे तो फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं, ड्राफ्ट कर सकते हैं और दोनों चेक बॉक्स पर टिक करना है। एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू टू पेमेंट का, जिस पर क्लिक करना है। अब आपको पेमेंट करने का दो मेथड मिलते हैं, आप जिस भी माध्यम से, जैसे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं, आप इसमें से कोई भी ऑप्शन को चुनेंगे। एक ऑप्शन मिलेगा पे का, जिस पर क्लिक करेंगे और पेमेंट पूरा करेंगे। पेमेंट पूरा होने के बाद इसका प्रिंट निकालकर अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। तो इस प्रकार आप सभी candidate Indian air force Agniveer Vayu का फॉर्म फिलअप आप पूरा कंप्लीट कर सकते हैं। मैं आशा करता हूं ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो इसे लाइक शेयर जरूर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें आने वाली सारी अपडेट की जानकारी के लिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।